श्री राधे। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। मैं विजेंद्र आज आपके लिए एक और नया वीडियो लेके आया हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी को हरियाली तीज की बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ। आइए तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा भक्ति भजन कैसे करें। तो इसका जवाब है, जैसे आपका दिल करे वैसे करें। आप कहेंगे ये क्या बात हुई? हाँ, सही बात है और एकदम ठीक बात है, क्योंकि कभी-कभी हम क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा नियम पकड़ लेते हैं। सुबह ये करेंगे, दोपहर में ये करेंगे, शाम को ये करेंगे, रात में ये करेंगे, और फिर वो नियम हमें बोझ लगने लग जाते हैं, थक जाते हैं, परेशान हो जाते हैं। ठीक है, जो नियम आप आराम से कर पाओ उन्हें आप कर लें, लेकिन न भी कर पाओ तो कोई चिंता वाली बात नहीं है। जैसे अगर किसी को ध्यान पसंद है तो वो ध्यान लगाए। अगर आपका भगवान में ध्यान लगता है, आपको सहजता लगती है, तो आप ध्यान कीजिए। लेकिन मान लीजिए आपको कोई ध्यान करने के लिए बोले और आपका ध्यान ही ना लगे, आप आंखें बंद करके बैठे रहो, मन में उल्टे पुल्टे विचार आते रहें, इससे अच्छा आप ध्यान ही ना करो। दूसरा, आपका भजन करने का मन है, कोई भी एक भजन गाओ, उस भजन को गाकर आपकी आंख में आंसू आ जाए तो आप भक्ति कर रहे हैं, वो भजन आपकी भक्ति है। क्योंकि भगवान को याद करके आंखों में आंसू आना वो आपका प्रेम दर्शाता है। आपको भगवान की याद आई और आपकी आंख में आंसू आ गए, वो आपकी भक्ति चल रही है। अगर आपकी भजन में रुचि है तो आप भजन कीजिए। अगर आपको भजन गायन में रुचि नहीं है, सुनने में रुचि नहीं है, तो आप ये सब मत कीजिए, आप और कुछ कर लीजिए। जैसे तीसरा, कथा सुनना। अगर आपकी कथा सुनने में रुचि है, आपको लगता है कि हाँ कथा सुन के मुझे आनंद मिलता है, तृप्ति मिलती है, मेरा भगवान से प्यार बढ़ता है, तो आप कथा सुनिए। लेकिन इसमें भी आपको जिद नहीं करनी है कि तीन चार घंटे की कथा आई है टीवी में और आपको वो देखनी ही है, आप घर वालों को टीवी ना देखने दें। नहीं, बिल्कुल भी नहीं, जिद नहीं करनी। जितना समय मिले वो देखिए, वो सुनिए, और शिकायत करना बंद करो यार। जो कथा आपने पहले सुनी हो ना कोई भी, उसका थोड़ा चिंतन करो, मनन करो, उसमें डूब जाओ, वही आनंद आपको आएगा। चौथा, मैं आपको बताऊं नाम जप। अगर आपके ध्यान में रुचि नहीं है, भजन में रुचि नहीं है, कथा सुनने में रुचि नहीं है, रुचि मतलब ज़्यादा देर तक आप ये काम नहीं कर सकते हैं, तो आप नाम जप कीजिए। कैसे भी, राम का, कृष्ण का, हरि का, हनुमंत बाबा का, शिव का, माँ दुर्गा का, अल्लाह का, खुदा का। मुरारी बापू बड़ा अच्छा कहते हैं, जिस नाम में आपकी रुचि हो आप वो लीजिए, कोई बंधन नहीं है। दिन रात उठते बैठते सोते जागते खाते पीते नाम लो, कोई नियम नहीं।
हंस कर लो, रो कर लो, गा कर लो, खा कर लो, आलस से लो, मस्ती में लो, नाम लो। और कलयुग में तो केवल आया है ना, कलयुग केवल नाम आधारा, सुमिर सुमिर नर उतरहि पारा। कलयुग में तो एक केवल नाम आधार है। अब चलिए थोड़ा श्रीमद् भगवत गीता जी का दर्शन करते हैं। गीता में कृष्ण क्या कहते हैं? गीता में भगवान श्री कृष्ण ने ज्ञान योग की चर्चा अर्जुन को की। अर्जुन को कहते हैं, अर्जुन तुम ज्ञान मार्ग पर चलो, आत्मा को जानो पहचानो, मन को निरोध करो, कठिन तपस्या करो, इंद्रियों को वशीभूत करो, आत्मा का परमात्मा से मिलन करवाओ। जो जो उपाय गीता में बताया आप सब पढ़ सकते हैं। अगर किसी के ज्ञान मार्ग में रुचि है तो आप ज्ञान मार्ग अपना लीजिए। भगवान ने गीता में कहा कि ज्ञान योग श्रेष्ठ है। फिर आता है कर्म योग। कर्म योग का अर्थ ये है कि तन कार में और मन यार में, मतलब हम कर्म करते रहें और भगवान का नाम लेते रहें। कर्म करो, नाम जपो, क्योंकि एक भी व्यक्ति बिना कर्म के नहीं रह सकता। ये गीता का अकाट्य वाक्य है, याद रखना। कई बार हम शरीर से कर्म करना छोड़ भी दे, लेकिन मन को कैसे रोकोगे? इसलिए अगर आपकी रुचि कर्मयोग में है तो आप कर्मयोग कीजिए, कर्मयोग श्रेष्ठ है। फिर आता है भक्ति योग। भक्ति का सीधा सा अर्थ है प्रेम। एक बात सोचना, आपका संसार में किसी से भी थोड़ा सा भी प्यार हो ना तो आपको उसकी याद बार बार आती है। फिर आप कितने भी बिजी क्यों न हैं, कितने भी व्यस्त क्यों न हो, अपने प्रेमी के लिए समय निकाल ही लेते हैं, अपने आप निकल जाता है। जैसे जिन जिन साधु संतों का, भक्तों का, गोपियों का भगवान से प्रेम था, उन्हें भगवान को याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी, उनकी याद खुद आ जाती थी, याद बनी ही रहती थी। गोपियाँ तो कहती थी, प्यारे तुम क्यों याद आते हो? जब तुम्हारी याद आती है तो हम ठीक से काम नहीं कर पाते, इतना याद ना आया करो। जिन्हें हम भूलना चाहते हैं वो अक्सर याद आते हैं। श्री मीराबाई जी जब कृष्ण याद में विवल होने लगती तो कभी नाचती, कभी गाती, कभी रोती और इस तरह से भक्ति करती थी। तो आपको भक्ति योग पसंद है तो आप भक्ति मार्ग अपना लो। भगवान ने कहा भक्ति योग श्रेष्ठ है। अब अर्जुन कहता है, कृष्ण ये क्या है? तुम कभी कहते हो ज्ञान योग श्रेष्ठ है, कभी कहते हो कर्म योग श्रेष्ठ है, कभी कहते हो भक्ति योग श्रेष्ठ है। क्यों इतना कंफ्यूज करते हो? सीधे सीधे क्यों नहीं बताते? मुझे लगता है तुम फंसाते ज़्यादा हो, दुविधा में ज़्यादा डालते हो, सुलझाते कम हो। ठीक से बताओ।
कृष्ण मुस्कुराए, बोले, पार्थ, ये सब तुम्हारे लिए ही है। मेरे लिए? हाँ, तुम्हारे लिए। देखो, अगर तुम्हें ज्ञान मार्ग पसंद है तो ज्ञान मार्ग से मुझे पालो, कर्मयोग पसंद है तो कर्मयोग से पालो, भक्ति मार्ग पसंद है तो भक्ति योग से पालो। कोई मनाही थोड़ी है, जो अच्छा लगे तुम चुन लो। अर्जुन बोला, कृष्ण, अगर ये सब भी न कर पाए तो? तब भगवान ने कहा, सर्वधर्माणि परित्यज्य मामेकम शरणं व्रज अहम त्वा सर्व पापेभ्यो मोक्षामि मा शुचः। सब धर्मों को छोड़ दो, सब साधन को छोड़ दो, केवल एक मेरी शरण में आ जा, मैं तुझे सब पाप पुण्य सबसे मुक्त कर दूंगा, लाभ हानि सब मुझे समर्पित कर दो, तुम मेरे लोक को प्राप्त करोगे। लेकिन आश्रय एकमात्र केवल मेरा होना चाहिए। यहाँ आपके जो भी इष्ट हों, शिव, राम, इसके अलावा श्रीमद् भागवत महापुराण और रामचरितमानस में भी नवधा भक्ति को बताया है। भक्ति के उसमें नौ नौ प्रकार बताए गए हैं, कौन से भक्त ने कौन सी भक्ति की, जिसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा कि भक्ति के नौ प्रकार कौन से हैं। शायद अब आप समझ गए होंगे कि भक्ति कैसे करें, जिसमें आपकी रुचि हो, जो आपको सहज लगे, जो करते करते आप थको नहीं, जो आपको बोझ न लगे, आप वैसे भक्ति करें। क्योंकि भक्ति का रूप छोटा नहीं है। कई बार कुछ लोग इतने नियम बता देते हैं कि आपको माला करनी है, इक्कीस माला करनी है, वो बेचारा परेशान होकर घूमता रहता है। जबकि कलयुग में तो केवल राम नाम काफ़ी है। मुरारी बापू कहते हैं, अगर आपका एक फिल्मी गाना सुनकर भी भगवान से भाव जुड़ जाए तो वो फिल्मी गीत नहीं, वो भजन है। और मैं इस बात से सहमत हूँ। लेकिन ध्यान देना, कहने का अर्थ ये है आपका भाव भगवान से जुड़ जाए। अब मैं अपनी बात बताऊं, जैसे मैं फिल्मी गाने सुनता था जब छोटा था, बीच में मैंने सुनने बंद कर दिए क्योंकि कहा गया कि फिल्मी गीत विषयों के गीत हैं, तो सब मैंने कम कर दिए, छोड़ दिए। भजन भजन सिर्फ सुनता था। पर जब मैंने मुरारी बापू को सुना तब पता चला ये सब आपके भाव पर डिपेंड करता है। अगर आप भजन सुन रहे हैं, आपका ध्यान और कहीं है, तो ऐसा भजन सुनने का क्या फ़ायदा। अगर आप फिल्मी गाना सुन रहे हैं और आपका भाव भगवान से जुड़ जाए तो बुराई क्या है। अगर गाना सुनकर आपका ध्यान भगवान की तरफ चला जाए तो आपका भजन चल रहा है, याद रखना। आप कभी उनको देखिएगा जब वो गाते हैं, किसी को दिखाने के लिए मत गाइएगा, अपने भगवान के लिए गाइएगा। जैसे वो अक्सर गाते हैं,
मेरे हम सफर, मेरे हम सफर तीसरी में किसी और पर कहीं चल न देना तू छोड़ कर मेरे हम सफर मेरे हम सफर।
हे प्यारे, तू कभी हमें छोड़कर मत जाना, तेरे अलावा हमारा है ही कौन, केवल एक तू ही तो सहारा है। इस तरह से आप जब भगवान का भजन करोगे आपको आनंद आएगा, अच्छा लगेगा। और अगर किसी को ये बात ना भी पसंद आए, कुछ लोग शायद मना करते हैं, अपनी जिद पे अड़े रहते हैं, तो मैं सबको छूट देता हूँ। न पसंद आए तो कोई बात नहीं, आप मत सुनिएगा, जैसा दिल करे वैसा भजन कीजिएगा। जो मार्ग आपको पसंद आए, सहज लगे, आप उसी मार्ग पर चलिएगा। देखा देखी कभी मत कीजिएगा, नहीं तो थक जाओगे कि वो इतना भजन करता है, हम नहीं कर पाते। कोई बात नहीं, उसकी क्षमता अलग है, आपकी क्षमता अलग है। जो भी आप जैसे भी भगवान का भजन करें तो आपके दिल में खुशी होनी चाहिए, चिड़चिड़ापन नहीं होना चाहिए। चिड़चिड़े हो जाओगे तो बात नहीं बनेगी। जितना भजन बढ़ता जाएगा अंदर से खुशी आती जाएगी। कहते हैं एक शेर आपके लिए, बड़े शौक से उतरे थे ऐ श्याम तेरे इश्क के समंदर में। जब शुरू शुरू में सुनते ना कोई कथा तो बड़ा चाव होता है कि बड़ा सुनता जाए। बड़े शौक से उतरे थे ऐ श्याम प्यारे तेरे इश्क के समंदर में, पहली लहर ने ही ऐसा डुबोया कि आज तक किनारा नहीं मिला। आशा करता हूँ दोस्तों आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आगे आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। श्री राधे।